और टाइम हो रहा है लगबक साड़े पांच पॉटेट यह रोड क्रॉस करते हुए यह देखें इसके जीरो पॉइंट पे वह जाएंगे जीरो पॉइंट तक और देखते हैं रस्ते में जो भी बाइड लाइफ मिलती है वह आपको दिखाने कोशिस करते हैं तो दोस्तो फिलाज शाम के वक्त मौसम हो रखा है बहुत ही जवर्दस्त क्योंकि अभी थोड़े पहले चली थी जवर्दस्त आंधी तो इससे मौसम में काफी ठंडक है तो हो सकता है बाइड लाइफ भी बाहर की और निकल के आए और देखते हैं कि रस्ते में क्या देखने दोस्तो जंगल में जाने ही गल्ती कभी ना करें क्योंकि अक्सर क्या होता है बाइफ देखते देखते अंधर जंगल की ओड जाने ही कोशिश कुछ लोग करते हैं जो की हो सकता काफी खतरना और ये आगया दोस्तो सुन्दरखाल का बड़ा पनोथ नाला ये देखिए और याइधर की साइट चला है पुल का जवर्द स्त काम तो अभी कुछ दिन पहले इधर की साइट भी दिन में ही टाइगर की त差 क地वर सुनाई दी और फिर टाइगर निकल गे अंदर जंगल के हैं जेखल की दोस्तो को अ दो की टाइगर टायरेट्री तो चलते हैं अगे यह देखिए दोस्तों इधर की साइड चला है पुल का जबरदस कहा है और जल्दी आपको इधर साइड पुल बनाव मिलेगा तो आप निकल जाएंगे ऊपर यूपर तो चलते हैं आगे की और देखते हैं साम के वाक्त क्या है वाइड लाइफ की मुवमेंट तो आप देख स है को जफ़िए यह देखिए ये लोड क立ुट करके अंदर कुटे सारे स्पॉर्ट इडीर हैं है दंगरीगेट के पास और पूरों पूरे स्पॉर्ट इड द्यूप अभी रोड करके गया आगे व्विया साइड तो चलते हैं आगे की और यह यह शांस के वक्ट कुछ की ज चलते हैं आगे की ओर तो दोस्तों चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं जैसे अभी यह कुछ मुवमेंट मिले आगे भी ऐसे मुवमेंट देखने को मिलते हैं यह नहीं तो दोस्तों शाम के वक्त अक्सर ऐसी सुन्दर सुन्दर नजारे और सुन्दर सुन्दर मुवमेंट आपको देखने को मिल सकते हैं तो चलते हैं और देखते हैं क्या है नसीब में और आगे की साइट क्या देखने को मिलेगा और यह है पूरी core tiger territory जैसे अभी आपने spotted deer देखे ऐसे ही हो सकता आपको टाइगर भी देखने को मिल जाए इदर की साइड बोर्ड लगा है हाती बहुमूले छेतर दोस्तों चलते हैं आगे की ओर और दिखाते हैं आपको वाइड लाइफ के कुछ सुन्दर मॉमेंट और दोस्तों हम आगे धन्गरी गेट की ओर इदर की साइड जम के हो रही है जंगल सफारी और बहुत तुरिस्त ब बरसातों में फिर गेट हो जाएंगे बंद तो यह कुछ लास्ट टाइम ही है क्योंकि और कुछ दिनों बात फिर बरसातों में गेट बंद हो जाएंगे तो दोस्तों हम पहुंच गए धन्गरी नाले की ओर और इदर की साइड उस दिन हमने आपको दिखाया था और फिर वो घंटों धूल से खेलते वे और फिर निकल सम्य है हागे 0.00 की और दोस्तों यहां से निकल के जाएंगे घुर पॉयंट की और देखते हैं आगे將ध पॉयट की और क्या देखने को मिलता है और दोस्तों इदर की साइड चला है फुल का काम जो की जल्दी खूरा हो जाएगा और अभी ये भी बरसातों से पहले पहले इस काम को रोग देंगे जैसे बरसाते शुरूँगी ये फिर काम रुपके और फिर शुरूँगा बरसातों के बाद तो चलते हैं आगे की ओर और क्या देखने को मिलता है टाइगर लेपड यह शलॉट भी है दोस्तों यह को टाइगर टैरेट्री और यहां कहीं भी आपको अचाना टाइगर के दर्शन हो सकते हैं तो चलते हैं आगे जीरो पॉइंट की ओर और देखते हैं स्याम के वक्त क्या है जीरो पॉइंट की जिम कॉर्बेट नेशनल पारक का पूरा घना जंगल और इधर की साइड कोसी रिवर ये बीच में कुछ बेर दिखाई दे रहे और इसकी दूसरी साइड है कोसी रिवर जिदर अक्सर वाइड लाइब जाती है रोड क्रोस करके पानी पीने तो इस शाम के वक्त कुछ ऐसे दे जाते हैं क्योंकि शाम के वक्ती वाइड लाइब पानी पीके आती है तो इधर की साइड करें सामा डियर ये देखे दोस्तों इधर की साइड करें काफी सारे सामा डियर ये देखे और ये पीछे मेल सामा डियर है इसके काफी बड़े-बड़े सींग और ये तीन एक फ लग रहे हैं यह देखें यह देखें किया साम के बख सुन्दर मूवम्मेंट है यह देखें और टाइम हो रहा है लगबख साड़े पांच यह हो चकता है रोड क्रॉस करके जाएं रिवर साइड यह देखें किया सुन्दर मूवमेंट है और पीछे की साइड यह मेल सामा दियर यह देखें यह पीछे की साइड मेल सामा दियर भी आपको दिखाई दे रहा होगा तो चलते हैं आगे के और इने डिस्टर नहीं करते हैं और दोस्त इधर की साइड कुछ चोटे-चोटे मंकी जो रोड साइड तो कर रहे हैं कुछ खाने का इंतजार क्योंकि अक्सर गारियां निकलते वरते इने कुछ खाने को भी दे जाती यह देखें और इनके हाथ एक बहुत चोटा सा मंकी और दोस्तों चलते हैं दीरो पॉइंट की ओर और देखते हैं कि उधर की साइड क्या देखने को मिलता है और दोस्तों जब भी वाइड लाइफ दिखाई दे तो आप उनसे काफी दूरी पर रुक की और उस मुवमेंट को करें एंज्वाएं क्योंकि यह है वाइड लाइफ एरिया और यहां पे वाइड लाइफ को डिश्टब करना है दंड़नी आपराज तो चलते हैं आगे की और देखते हैं क्या देखने को मिलता है वाइफ दोस्तों हम आगे जीरो पॉइंट की और आप देख सकते हैं साम की ताइम दीरो पॉइंट का कुछ सुन्दर वीव रुकते हैं जीरो पॉइंट पर देखते हैं नीचे की साइड क्या है वाइल लाइफ की बॉममेट दोस्तों आप देख सकते हैं इस समय शाम के वक्त जीरो पॉइंट का व्यू और नीचे की साइड कुछ स्पॉटेट डियर भी दिखाई दे रहे हैं यह देखिया आप कुछ हिलते डुलते दिखाई दे रहे होंगे और आगे की साइड है एक पीकॉक जो हमसे काफी दूर होने पर दिखाई नहीं दे रहा और दोस्तों पीछे की साइड है चुकुम विलेज और उदर की साइड आपको दिखाई दे रहा होगा वो है मोहान विल जारे जीदो पॉइंट के दोस्तो एदर जीदो पॉइंट पे हजारो स्पॉटि डिए यह देखें किता सारा इनका जुन्ड़ है और जादा स्पॉटि डिया छोटे छोटे दिखाई डेर है और जून करके लिखाता हूं जाता स्पाटे डिए चोटे दिखाई लेंगे और दोस्तो अक्सर ऐसे छोटे-चोटे स्पाटे डिएर पर और पूरे जुट पर तकार डिए टाइगर अचाना हमला जिसमें एक आत्व टाइगर के इससे में आई जाता है चलते हैं आगे की और देखते हैं क्या है आगे की वाइड लाइफ दोस्तों आगे चलते हैं मोहान चौकी तक और फिर वहां से फिर बापित जाएंगे सुन्दर खाल रिलेज तक तो चलते हैं मोहान चौकी तक और देखते हैं क और करते हैं जंगल को एंजोई यह देखिया आप यह आ गई रिवर क्रोसिंग और दोस्तों यह रिवर बिल्कुल सूखी पड़ी है इस समद्ध और इधर की साइट अक्सर आपको एलिफेंट क्रोसिंग भी दिखाई दे जाएगी और इधर आगे पहारी पर आपको शाम के वक्त अक्सर सामा डियर की मुवमेंट भी दिखाई देगी क्योंकि कुछ सामा डियर रहते हैं इस पहारी पर जो कि अक्सर हमें हर बार शाम के वक्त दिखाई देते हैं तो चलते हैं आगे कि और और देखते हैं क्या है वाइड लाइफ की मुवमेंट ज़य देखिए दोस्तो सामने की साइड है धेभ सारे इस्पॉर्टिड डियर यह देखिया कम-कम 8 से 10 स्पॉर्टिड डियर दिखाई दे रहे तो पत्तो का कलर और एन का कलर एक सा है इसलिए जाधा के लिए दिखाई नहीं दे रहे वो काफी सारे हैं और आप घर बैठे लें वाईड़ डाइफ का एंजिए चलते हैं आगे कि ओर यह रस्ता जाता नीचे चुकूम विलेच की ओर और नीचे की साइट ही है काफी संदर संदर दिजॉड तो चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं कि मोहान तक और क्या वाइल डाइप देखने को मिलती है इधर की साइट कुछ बंदर रेलिंग पर चलते रहे देखें दोस्तों कुछ लंगूर भी दिखाई दे रहे हैं यह देखें यह देखें भागा दोस्तों इतर की साइट काफी लंगूर आपको अक्सार देखने को मिल जाएं यह साम के वापको वाइल लाइफ का सुन्दर मॉवमेंट और इसे घर बैठे लें एंजॉय और हमें कमेंड करके जरूबता है कि आपको वाइल लाइफ देखके कैसा लगता है तो दोस्तों हम पहुंच गए मोहान चौकी की ओर और इस ब्लॉग को यहीं करते हैं मिलते हैं आप से नएक ब्लॉग में तब तक लिए गुड़ बाई और ऐसी सुन्दर सुन्दर वाइड लाइफ की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब क करें मिलते हैं आप से नएक ब्लॉग में तब तक लिए गुड़ बाई